हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। तो मैं डेस्कटॉप Publishing Tips के इस वीडियो चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आप इस चैनल पर डेस्कटॉप Publishing Tips से like InDesign, Corel Draw, Photoshop और भी बहुत कुछ जो मैं डालने वाला हूं, ऐसे एम एस वर्ड और फोटो पावर पॉइंट और इलस्ट्रेटर वगैरह, इन सब के जो टिप्स हैं, आप वीडियो टिप्स कि आप इनमें किस प्रकार से काम कर सकते हैं, इनके टिप्स मैं आपको इस चैनल पर प्रोवाइड करूँगा। लेकिन दोस्तों, कई बार क्या होता है, कई बार मैं इस चैनल पर आप लोगों को जो जनरल टिप्स भी होती हैं, मैं वो भी, जैसे कि मैं पिछले पीछे डाला था कि आप जो सैकम का डिवाइस आ रहा है, मॉर्फो डिवाइस, उसको आप किस प्रकार से इंस्टॉल कर सकते हैं, इस तरह के जो टिप्स भी मैं आपको प्रोवाइड करने करता रहता हूँ। दोस्तों, इसी कड़ी में आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास jio sim है, जो कि आजकल लोगों के पास काफ़ी काफ़ी लोगों के पास jio sim हो गई और फ़ोन भी उनके पास है, और उस सिम के द्वारा आप अपने सिस्टम पे, पीसी पे इंटरनेट चलाना चाहते हैं तो आप उसे किस प्रकार से चला सकते हैं। यहाँ दोस्तों, मैं बिल्कुल सही, आपने सही सुना कि आपके पास अगर jio sim है और एंड्रॉयड फ़ोन है तो आप उस दोनों का प्रयोग करके आप अपने सिस्टम पे इंटर, इंटरनेट किस प्रकार से चला सकते हैं jio के द्वारा, जो कि अभी तीन मार्च तक के लिए फ्री दिया है, तो आप उसे किस प्रकार से यूज कर सकते हैं, आज मैं आपको वही बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, इसके लिए आपको क्या चाहिए होगा, या तो आप आपके पास Bluetooth डिवाइस है तो आप Bluetooth से उसे किस प्रकार से कनेक्ट कर सकते हैं और डायरेक्ट USB connection से उसे किस प्रकार से कनेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको दोनों तरीके बताऊंगा। और तो दोस्तों शुरू करते हैं। तो ये दोस्तों, ये मेरा फ़ोन है, मैं यहाँ बताता हूँ आप इसे किस प्रकार से आप जैसे मेरा फ़ोन यहाँ पे चल रहा है, ये फ़ोन है। आपने क्या करना है कि सबसे पहले तो आप अपने सिस्टम पे जाइए और सिस्टम पे जाने के बाद आप इसकी सेटिंग में जाइए। सेटिंग में जाने के बाद जो अगर आप Bluetooth से कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप सबसे मेक श्योर कि आपके सिस्टम में Bluetooth डिवाइस लगा हुआ है। जैसे कि मेरे सिस्टम आप देख पा रहे हैं, मेरे सिस्टम में एक Bluetooth डिवाइस आता है, आपको नेहरू प्लेस से आपको आपके आपको जो Computer शॉप है वहाँ पर बड़े आराम से सौ से सौ से डेढ़ सौ रुपये के बीच में मिल जाता है डिवाइस। आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर देंगे तो सिस्टम में इंस्टॉल करने के बाद ये इस तरीके से एक आइकन शो करता है कि आपके सिस्टम में Bluetooth डिवाइस लगा हुआ है, या laptop में तो आजकल इनबिल्ट लगा ही आता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप पीसी पे हैं, यानी आप विंडोज़ पीसी पे हैं, तो आपको ये डिवाइस देखना पड़ता है कि ये डिवाइस सिस्टम में है कि नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ पे जैसे जाइए, इसके अंदर राइट क्लिक करिए, इस आइकन के ऊपर राइट क्लिक करेंगे तो आपको शो करेगा add device, show Bluetooth device, send a file, receive a file, join a personal network. तो आपने किस पर क्लिक करना है, आपने क्लिक करना है ऐड अ डिवाइस पे। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आपने अपने मोबाइल पे, जैसे कि यहाँ देखिए मैं अपने मोबाइल पे क्लिक करता हूँ, Bluetooth पे क्लिक करके, और इसके अंदर आते हैं। चूँकि मैं जो डिवाइस है वो ऑलरेडी सिस्टम में एडेड है, मैं इसको रिमूव करता हूँ यहाँ से, अपने मोबाइल से फॉरवर्ड खोल कर देता हूँ। ओके, अब मेरे सिस्टम में सॉरी दोबारा पेयरिंग हो रहा है, ऑफ कर देता हूँ मैं एक बार, इसको दोबारा ऑन करता हूँ। ऑन करने के बाद अब क्या करता हूँ मैं, जो अपने आप खोला मैंने यहाँ पे, ये आप देखिए कहाँ गया, ऐड डिवाइस, इस पर सर्च करते हैं। तो इस पर सर्च करने के बाद शो करता है लेनोवो के सिक्स पावर। हम इस पर क्लिक करते हैं और करते हैं नेक्स्ट।
नेक्स्ट क्लिक करने के बाद ये आपसे कोड पूछता है, तो यही कोड जो यहाँ दिया दे के आता है, आप इसको अपने जो मोबाइल है यहाँ वही वही कोड वहाँ डाल दीजिए अपने मोबाइल पे। जो कोड वहाँ आपको दिखाया है इसने, ये कोड है आ, क्या है, कहाँ गया, एड डिवाइस सिक्स ज़ीरो नाइन। तो मैं अपने मोबाइल पे ये कोड ऐड कर रहा हूँ six zero nine double one five nine six. आप देख पा रहे हैं इसको मैं डाल दिया यहाँ पे। इसके बाद मैं इसे करता हूँ ओके। ओके करने के साथ ही आप यहाँ दिखाइए कि यहाँ जो डिवाइस है ये आपका मोबाइल डिवाइस ये अपने आप ऐड होना शुरू हो जाता है। आप यहाँ देख पा रहे हैं इसकी डिवाइस ऐड हो रहा है। तो आइए मैं तरीका बता रहा हूँ कि आप अपने सिस्टम पे Bluetooth के माध्यम से या अपने laptop पे आप इंटरनेट किस प्रकार चला सकते हैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन का प्रयोग करके। मैं यहाँ क्लोज कर देता हूँ। अभी चूँकि ये डिवाइस जो है मेरा अपने आप यहाँ देख पा रहे हैं पेयर डिवाइस जय माता दी यहाँ पर शो कर रहा है कि जो मेरा डिवाइस है ये जो मेरे सिस्टम के साथ पेड हो चुका है। अब मैं क्या करना है, इसके बाद आप जाइए दोबारा उसी पर जाइए, आकर चूँकि डिवाइस अभी इंस्टॉल हो रहा है, यहाँ देखिए ये डिवाइस अपने आप इंस्टॉल हो रहा है, जिसमें कुछ क्या कह रहा है कि नो ड्राइवर फाउंड, तो नो ड्राइवर फाउंड से तो दोस्तों आपको इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अब जो चीज़ हमें चाहिए वो चीज़ें यहाँ पे अपने आप ऐड हो जाती हैं, जिस, जिसके द्वारा हम नेट चला सकते हैं। कि बाकी डिवाइसेस जैसे ये चीज़ें हैं ये आपकी मोबाइल को फॉर्मेट करने के लिए या उनके डिवाइस का फाइल्स को एक्सेस करने की चीज़ें होती हैं, तो कई बार वो चीज़ें ड्राइवर नहीं ले पाता है, तो उसका आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद जैसे आप यहाँ पूरा हो जाता है, अभी ऐसे क्लोज कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद आप जाइए, क्या करना है, आप इसके बाद जाएंगे। अब ये आपकी स्क्रीन पर यहाँ यहाँ जितना करना था यहाँ सब कुछ खत्म हो, यहाँ सब कुछ हो चुका है। अब इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं, जो हमें सेटिंग करनी थी स्क्रीन पर अपने मोबाइल पे वो हम कर चुके हैं, क्योंकि डिवाइस हमारा पेड हो चुका है। अब हम इसको बंद कर सकते हैं। अब हम इसको वापस जाते हैं यहाँ पे Bluetooth डिवाइस पे, यहाँ जाइए आप, इसको दोबारा राइट क्लिक करिए। इसके बाद होता है इसमें दोस्तों, या तो हम चेक कर सकते हैं शो Bluetooth डिवाइस, यहाँ क्लिक करेंगे तो जो हमारा डिवाइस कनेक्टेड है हमारे साथ वो शो करेगा। देखिए जैसे लेनोवो का सिक्स पावर यहाँ पे शो कर रहा है। और यदि अब फिर इसके बाद क्या करना है, आपने वापस जाना है, ये सिर्फ देखने के लिए था, इससे हमारा कोई वो नहीं है। हम जाते हैं join up personal area network, आप यहाँ जाइए, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो भी दोस्तों आप यहाँ पे दिखाया कि जो आपका जो Bluetooth डिवाइस है जिससे आप नेट चला सकते हैं वहाँ पे शो करेगा। इसके अंदर राइट क्लिक करिए, अब कनेक्ट यूजिंग एक्सेस पॉइंट, आपने इस पर क्लिक करना है, कनेक्ट यूजिंग एक्सेस पॉइंट। जैसे ही आप एक्सेस पॉइंट पर क्लिक करेंगे, आपके डिवाइस में अगर फोर जी डिवाइस पे नेट चल रहा है तो ये आपका मोबाइल यहाँ पे कनेक्ट करेगा। चूँकि मेरे सिस्टम में यहाँ पे ऑलरेडी नेट चल रहा है लैन कनेक्शन से, और मैं अगर इसको अभी ऑफ लैन वाईफाई ऑफ करता हूँ, मैं अपने सिस्टम वाईफाई यहाँ बंद करता हूँ, देखिए अभी यहाँ कनेक्ट करता हूँ, कनेक्ट यूजिंग एक्सेस पॉइंट मैं भी करता हूँ। मैंने अपना मोबाइल से वाईफाई बंद कर लिया और एक्सेस पॉइंट क्लिक कर दिया मैंने यहाँ पे, कनेक्शन सक्सेसफुल। अब आप यहाँ देखिए open network and sharing centre, अब देखिए चेंज अडेप्टर सेटिंग, अब ये है not connected yet now, not connected, refresh. मैं लैन को बंद करता हूँ, डिसेबल कर रहा हूँ एक बार यहाँ पे, डिसेबल, मैंने डिसेबल कर दिया इसको। और वापस जाते हैं नेटवर्क एंड इस पे Lenovo connect using access point, connection successful.
और दोस्तों हमें एक चीज़ हमने मिस कर दी यहाँ पे। हमने क्या किया कि हमने अभी से अपने मोबाइल से हमने जो ग्राफ Bluetooth Tethering का ऑप्शन है वो ऑन नहीं किया। वो मैं दिखाता हूँ उसे आप कैसे ऑन करेंगे। आप दोबारा से मैं अपने फ़ोन को कनेक्ट कर रहा हूँ अपने इस से अपने पीसी के साथ में। जस्ट अ सेकेंड, मैं अभी मेरा फ़ोन फिर से कनेक्ट हो गया है। अब हमें किसमें क्या करना है, इसके बाद आप यहाँ जाइए, वापस सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में जाने के बाद सेटिंग में गए, सेटिंग में जाने के बाद आप जाइए यहाँ मोर ऑप्शन पे। आप यहाँ दिया हुआ है, यहाँ बैक करेंगे एक बार, यहाँ दिया हुआ है, ये आपका ऑप्शन दिया हुआ है मोर। मोर पे जाएंगे, इसमें होता है Tethering एंड पोर्टेबल हॉटस्पॉट, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब इसे दोस्तों सारी सेटिंग करने के बाद आप यहाँ जाएंगे, यहाँ पे जो ऑप्शन है Bluetooth Tethering का, आप इसको ऑन करेंगे। आप जैसे ही उसको ऑन करेंगे आपके सिस्टम से Bluetooth Tethering जो है वो ऑन हो जाएगी। इसके बाद आप बस इसका सारी सेटिंग मोबाइल की है ये आप, आपने पूरी कर दी है। अब इसको बंद करते हैं। इसके बाद जब हम जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे कनेक्ट यूजिंग एक्सेस पॉइंट, तो ये हमारे जो मोबाइल डिवाइस है उससे कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आप देखिए अब हम चेक करते हैं नेटवर्क सेटिंग जा करके, ये देखिए connected to Lenovo K six power, यानी जो लोकल एरिया कनेक्शन नेट तो चल रहा है बट मैं नेट बंद कर दूंगा तो जो इससे कनेक्शन है मेरा इससे कनेक्शन स्टार्ट हो जाएगा। और आप अपने सिस्टम पे, अगर आपके मोबाइल पर नेट चलता है, फोर जी डिवाइस का नेट चलता है, तो आप इसको अपने सिस्टम पे इंस्टॉल कर सकते हैं, अपने अपने मोबाइल डिवाइस से अपने सिस्टम पे इंटरनेट चला सकते हैं। दोस्तों एक चीज़ तो ये हो गई थी। अब दूसरी चीज़, अगर आपके पास USB connection है तो आप USB से किस प्रकार से अपने मोबाइल चला सकते हैं। तो ये दोस्तों USB से कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बड़े आराम चलता है। आपके पास Bluetooth डिवाइस नहीं है, क्योंकि USB से क्या होता है कि आपको केबल लगा कर रखना होता है, मोबाइल कहीं पास में रखना होता है हमेशा, इसलिए मैं Bluetooth हमेशा प्रेफर करता हूँ कि Bluetooth डिवाइस से अपना इंटरनेट जो है उस पर सिस्टम पर कनेक्ट कर देता हूँ और आराम से मेरा, मेरा फ़ोन कहीं भी रखा हुआ हो और मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ। लेकिन अगर आपके पास ये Bluetooth डिवाइस नहीं है और आप चाहते हैं कि आप इसको सिस्टम पे कनेक्ट करना चाहते हैं अपने jio फ़ोन को या फिर jio फ़ोन या कोई भी फ़ोन है, एयरटेल फ़ोन भी हो, jio ही क्यों, एयरटेल हो, वोडाफोन हो या रिलायंस, जो भी फ़ोन आपके पास आप sim यूज़ कर रहे हैं और आपके फ़ोन में internet connection है तो आप उसको कनेक्ट करना चाहते हैं, तो मैं तरीका बताता हूँ कि अगर आपके पास Bluetooth डिवाइस नहीं है तो भी आप कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप उसे किस प्रकार से कनेक्ट करेंगे। अब देखिए जैसे हम यहाँ पे, तो यहाँ पे हम थे पहले, तो हम Bluetooth जो शेयर शेयरिंग आप दिखा रहे हैं कि यहाँ शेयरिंग है, sharing this phone internet connection to one device. आप यहाँ देख पा रहे हैं कि जो इसका internet connection है यहाँ पे एक डिवाइस से शेयरिंग हो रहा है। तो आप इसको ऑफ कर दीजिए, इससे कोई जरूरत नहीं, इसे इसे आप बंद कर दीजिए अपने Bluetooth शेयरिंग को, इसे बंद करके, मैं इसे बंद करता हूँ, ये मैंने बंद कर दिया, देखिए नेटवर्क खत्म हो गया। इसके बाद क्या होता है, आप अपने फ़ोन में सिर्फ USB का जो केबल है वो लगाइए, अपना फ़ोन को अपने USB cable जोड़ दीजिए और सिर्फ USB Tethering ऑन कर दीजिए। जैसे ही आप USB Tethering ऑन करेंगे तो इसमें आपको कोई सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं होती, कोई कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती, आप डायरेक्टली अपने फ़ोन को अपने सिस्टम के साथ जोड़ सकते हैं। क्योंकि मेरे पास यहाँ अभी एक USB cable अवेलेबल नहीं है सिस्टम के साथ में, तो मैं आपको ये चीज़ नहीं दिखा पाऊँगा।
तो दोस्तों बताए गए तरीके से आप अपने सिस्टम, अपने मोबाइल को, डिवाइस को अपने पीसी के साथ जोड़ सकते हैं। दोस्तों आज का आपकी टिप कैसी लगी मुझे अपने कमेंट के द्वारा मुझे जो अपने जो कमेंट हैं, अपने विचार हैं, मुझे ज़रूर बताइएगा। और इसके अलावा दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा दोस्तों। और सब्सक्राइब करने के लिए आप मेरे जो यूट्यूब होम जो यूट्यूब चैनल है मेरे वहाँ पर जाइएगा और यहाँ पर सब्सक्राइब कर सकते हैं, या यदि आप मेरी कोई वीडियो देख रहे हैं तो वहाँ से भी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यहाँ पर आकर के आप जो मेरा चैनल है उसके जितनी वीडियो में डाल रखी हैं आप उन सारी वीडियोज़ को एक्सेस कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। एक के एक के बाद एक सारी वीडियोस आप यहाँ पूरी एक्सेस वीडियो जितनी भी मैंने डाल रखी हैं आप उन सबको एक्सेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही, धन्यवाद।